नमस्कार, आप देख रहे हैं yug charan और मैं हूं आपके साथ खुशबू सिंह। आइए नजर डालते हैं देश और विदेश से जुड़ी कुछ बड़ी खबरों पर। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी गुरुवार 14 मार्च की शाम को कोलकाता में कालीघाट स्थित अपने घर में गिर गई।
इससे वो गंभीर रूप से चोटिल हो गई हैं। उन्हें SSKM अस्पताल ले जाया गया, जहां उनके माथे पर तीन और नाक पर एक सहित कुल चार टांके लगे हैं। कुछ घंटों बाद रात करीब साढ़े नौ बजे उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया। हालांकि ममता के चोटिल होने को लेकर कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। SSKM अस्पताल के डायरेक्टर मणिमोय बंदोपाध्याय ने अपने मेडिकल बुलेटिन में कहा कि बंगाल सीएम को किसी ने पीछे से धक्का दिया था, जिसके कारण वो गिर गई। सवाल ये है कि सुरक्षा प्रोटोकॉल के बीच सीएम ममता के बेडरूम में कौन घुसा था, जबकि उनके पास जेड प्लस सुरक्षा है। रिटायर्ड आईजीपी पंकज दत्ता ने कहा कि सुरक्षा चूक का मामला है, इसे स्वास्थ्य समस्या या हादसा नहीं कहा जा सकता है।
नागरिक संशोधन कानून के खिलाफ भारत में विपक्षी पार्टियों की आलोचना के बीच पाकिस्तान और अमेरिका ने इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी है।
पाकिस्तान ने CAA कानून को भेदभावपूर्ण बताया है, वहीं अमेरिका ने इस पर चिंता जाहिर की है। पाकिस्तानी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता मुमताज जहरा बलोच ने कहा कि CAA कानून का लागू होना हिंदू फासीवादी देश का भेदभावपूर्ण कदम है। ये कानून आस्था के आधार पर लोगों में भेदभाव पैदा करता है। CAA इस गलत धारणा पर आधारित है कि मुस्लिम देशों में अल्पसंख्यकों पर अत्याचार किया जा रहा है और भारत अल्पसंख्यकों के लिए सुरक्षित देश है। इधर अमेरिकी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता मैथ्यू मिलर ने कहा कि हम 11 मार्च की CAA के नोटिफिकेशन को लेकर चिंतित हैं। इस कानून को कैसे लागू किया जाएगा, हम इसके करीबी से निगरानी कर रहे हैं।
लोकसभा चुनाव के लिए सभी पार्टियों ने अपनी रणनीति बनानी शुरू कर दी है। इस बीच लोकसभा चुनाव की घोषणा को लेकर के अब उल्टी गिनती शुरू हो गई है।
फिलहाल मिल रहे संकेतों के अनुसार 16 या 17 मार्च को इसकी घोषणा की जा सकती है। 2019 में लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान 10 मार्च को ही कर दिया गया था। चुनाव आयोग ने 2019 में लोकसभा चुनाव का ऐलान रविवार को किया था। जिस तरह से चुनावी हलचल बढ़ी है, उससे ये साफ है कि लोकसभा चुनाव की घोषणा कभी भी हो सकती है। दरअसल मतदान की घोषणा से पहले चुनाव आयुक्तों के दोनों खाली पदों को भरा जाना था, जो बीते दिन भर लिया गया। 14 मार्च को पीएम की अगुवाई में चयन समिति की अहम बैठक में ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू को चुनाव आयुक्त चुना गया।
लोकसभा चुनाव से पहले नागपुर में आरएसएस का महामंथन आज शुरू होने जा रहा है। आज से तीन दिन नागपुर में अखिल भारतीय प्रतिनिधि सभा की बैठक चलेगी।
संघ की प्रतिनिधि सभा में नए सिरे से जिम्मेदारियां तय होंगी। इस दौरान संघ प्रमुख मोहन भागवत सहित सरकार्यवाह दत्तात्रेय होसबोले, सभी सह सरकार्यवाह, सभी केंद्रीय प्रतिनिधि इसमें शामिल होंगे। संघ की अखिल भारतीय प्रतिनिधि सभा नागपुर में आज से 17 मार्च तक चलेगी।
1200 से 1300 प्रतिनिधि अपने नए सरकार्यवाह का चयन करेंगे। रेशमबाग के स्मृति भवन में आज से बैठक का आगाज होगा। संघ के सक्रिय स्वयंसेवक एक प्रांतीय प्रतिनिधि का चयन करेंगे, जबकि 40 प्रतिनिधि मिलकर एक अखिल भारतीय प्रतिनिधि का चयन करेंगे। इसके बाद पार्टी प्रतिनिधि प्रांत संघ चालक का चुनाव करेंगे और सभी मिलकर अपना नया सरकार्यवाह चुनेंगे। बता दें कि 2021 से दत्तात्रेय होसबोले सरकार्यवाह हैं।
Supreme Court ने शुक्रवार को Electoral Bond से जुड़े केस में SBI को नोटिस जारी किया है।
कोर्ट का कहना है कि कॉन्स्टिट्यूशन बेंच के फैसले में स्पष्ट कहा गया था कि चुनावी बॉन्ड की पूरी डिटेल, खरीदी की तारीख, खरीदार का नाम, कैटेगरी समेत दी जाए। SBI ने चुनावी बॉन्ड के यूनिक अल्फा न्यूमेरिक नंबर्स का खुलासा नहीं किया है। इसके लिए कोर्ट ने SBI से 18 मार्च तक जवाब मांगा है। CJI D Y Chandrachud, justice Sanjiv Khanna, justice B R Gavai, justice J B Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा चुनाव आयोग की याचिका पर सुनवाई कर रही थी। ईसीआई ने कोर्ट को दिए गए सभी दस्तावेजों को वापस करने की मांग की थी। आयोग का कहना था कि उसने गोपनीयता बनाए रखने के लिए इन दस्तावेजों की कोई भी कॉपी अपने पास नहीं रखी है, इसलिए आगे की कार्यवाही के लिए Electoral Bond से जुड़े दस्तावेज दे दिए जाएं।
तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ yug charan पर। तब तक के लिए नमस्कार।